नमस्ते फ्रेंड्स, कैसे हैं? I hope आप सब ठीक हैं। जो हम लोग जो फ्री कुंडली चार्ट रीडिंग प्रोवाइड करते हैं उसमें आज हम लोगों ने फिर से एक कुंडली सिलेक्ट करी, मैंने एक कुंडली सिलेक्ट करी है, उसकी आज रीडिंग करने वाला हूं मैं। थर्टी जुलाई तक जिन जिनकी कुंडली आ चुकी थी, रिपीटेड जिनकी आई है और जिनकी पहली बार आई है, उनमें से कुछ कुछ कुंडलियाँ सिलेक्ट हो गई हैं और उन कुंडलियों की मैं धीरे धीरे रीडिंग प्रोवाइड करूँगा। जो लोग नए हैं चैनल पे, जैसे मैं बोलता ही हूँ, और जिनको अपनी कुंडली अभी रीड करवानी है, फ्री कुंडली चार्ट रीड करवाना चाहते हैं, अपने दो सवालों के जवाब लेना चाहते हैं, क्योंकि फ्री कुंडली चार्ट में मैं दो सवालों का ही जवाब देता हूँ, तो अपने दो सवालों के जवाब अगर आपको चाहिए, फ्री कुंडली चार्ट रीडिंग करवानी है, तो पंद्रह अगस्त से पहले पहले आप भी अपनी पर्सनल डिटेल प्रोवाइड करते हैं, जैसे date of birth, time, place, नाम, अपने दो सवाल और चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए। पंद्रह अगस्त के बाद अगर आपकी कुंडली सिलेक्ट होती है, सिलेक्टेड कुंडली की रीडिंग होती है, तो आपकी कुंडली अगर सिलेक्ट हो जाती है तो आपके भी दो सवालों के जवाब मैं प्रोवाइड कर दूंगा और आपको भी सवालों के जवाब दे दूंगा। जो लोग पर्सनल रीडिंग करवाना चाहते हैं, अपनी पब्लिकली नहीं अपलोड करवाना चाहते वीडियो, और जो अपने होलसेल रीडिंग करवाना चाहते हैं, वो भी डिस्क्रिप्शन में जो दिए गए नंबर है उस पर व्हाट्सएप प्रोवाइड कर दीजिए। हाँ, जो भी नए लोग भी हैं, जो भी अपनी रीडिंग करवाना चाहते हैं, उनको डिस्क्रिप्शन में जो नंबर है उस पर व्हाट्सएप ड्रॉप करना पड़ेगा, व्हाट्सएप पे प्रोवाइड कर दीजिए। पर्सनल रीडिंग चार्जेबल होती है एज you all know. तो ये थी बात। आज हम लोग जो फ्री कुंडली चार्ट रीडिंग करने वाले हैं और जो दो सवाल उनके हैं उसके बारे में बात कर लेते हैं। ये कुंडली मिलन जी की है, ये मिलन जी की कुंडली है। मिलन जी की आयु एज जो है ट्वेंटी वन है और इनकी अभी महादशा चल रही है वीनस की, जो दो हज़ार छब्बीस तक चलेगी। उसके अंदर अंतरदशा शनि की चली है, अंतरदशा मरकरी की चलेगी दो हज़ार पच्चीस तक। शनि की अंतरदशा सितंबर दो हज़ार बाईस तक थी और केतु की अंतरदशा चलेगी जुलाई के बाद पच्चीस के, जुलाई मतलब पाँच जुलाई से चलेगी पच्चीस के और छब्बीस तक चलेगी, और वो चलेगी सितंबर तक चलेगी आपकी दो हज़ार छब्बीस के। अब बात कर लेते हैं जी कि इनकी लगन कैसा है। शनि आपके जो अष्ट आ, जो मिलन जी हैं वो टॉरस लगन के हैं और शुक्र इनकी लगन में, शुक्र इनके लग्नेश है और ग्यारहवें घर में बैठा और शुक्र की महादशा चल रही है और शुक्र ही लाइफ में मैरिज और उन सब चीज़ों के लिए रिलेटेड होता है। तो मैं यही बोलूँगा जी कि आपकी अभी जो टाइमिंग चल रही है, जैसे अभी हम देख सकते हैं जी कि अंतर्दशा में मरकरी चल, अंतर्दशा में मरकरी चल रहा है और उसके अंदर वीनस फिर से चला है पत्यंतर में। तो अभी अगर आप सितंबर तक अगर लव मैरिज करना चाहते हैं या शादी करना चाहते हैं तो आपके लिए अच्छा रहेगा। मून का समय भी अच्छा रहेगा, पच्चीस तक ठीक रहेगा, आप कोशिश कर सकते हैं शादी के लिए, कोई दिक्कत नहीं रहेगी। सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट मैं एक चीज़ बोल देता हूँ आपकी जी कि आपके सातवें घर में मैरिज हाउस में केतु बैठा हुआ है और मंगल के घर पे बैठा हुआ है। ये केतु खास अच्छा नहीं है, आइसोलेशन पे डालता है और एक्सीडेंटल प्रोन भी कर सकता है, आपको शारीरिक दिक्कत भी दे सकता है। इसलिए शादी के बाद अपनी लाइफ को, अपनी लाइफ, अपने अपने हेल्थ को लेके और अपने आइसो अपने मेंटल हेल्थ को लेकर और फिजिकल हेल्थ को लेकर, दोनों को लेकर थोड़ा सा आपको सावधान रहना पड़ेगा। इवन शादी के बिना भी आपको अपने मेंटल सिचुएशन को लेकर थोड़ा सावधान रहना पड़ेगा।
केतु सातवें घर में बैठ के यहाँ पे आइसोलेशन देता है, मैरिज में आइसोलेशन की के चांसेस बढ़ा देता है, रिलेशनशिप में आइसोलेशन लाता है। इसलिए बोलूँगा जब भी केतु की अंतर्दशा महादशा चले तो उससे अपने आप को थोड़ा सा सावधान रखिएगा, अपने आप को थोड़ा सा केयरफुल रखिएगा। मंगल भी आज छठे घर में बैठा हुआ, बारहवें घर में बैठा हुआ है सप्तमेश होके, तो यहाँ पे मंगल भी कुछ खास अच्छा रिजल्ट नहीं देगा, लेकिन हालांकि अपने घर में बैठा हुआ है तो हो सकता है कि रिलेशनशिप जो हो वो लव मैरिज हो या बाहर से कोई फॉरेन एंटिटी, फॉरेन पर्सन हो जिससे आपकी, आपको लव मैरिज करने की, आपका लव मैरिज करने के इंटरेस्ट बन रहा हो। सेकंड इंपॉर्टेंट पॉइंट ये है कि चांसेस ये भी हो सकता है जी कि आपकी शादी बाहर हो जाए या आप शादी करके बाहर सेटल हो जाए, तो आपको ये मंगल अच्छा रिजल्ट प्रोवाइड करेगा। मंगल की अंतर्दशा महादशा में भी आपको सावधान रहना पड़ेगा, हेल्थ को लेके प्रॉब्लम्स हो सकती हैं, लाइफ पार्टनर को लेके भी प्रॉब्लम हो सकती हैं। अभी लेकिन हालांकि वीनस की चलेगी, फिर शुक्र की चलेगी और फिर मून की चलेगी, उस टाइम पे खास आपको प्रॉब्लम्स नहीं होने वाली हैं। लेकिन जब मंगल की दशा चलेगी, महादशा चलेगी फोर्टी, फोर्टी टू से फोर्टी नाइन तक, तब आपको थोड़ा सा सावधान रहना ज़रूरी है। शनि की भी अंतर्दशा जब जब चलेगी तब तक आपको थोड़ा सा सावधान रहना पड़ेगा, क्योंकि पहले घर में शनि बैठ के, हालांकि वीनस के घर में बैठा है, योग कारक प्लैनेट होके बैठा हुआ है, लेकिन फिर भी शनि यहाँ पे आइसोलेशन देता है, केतु यहाँ पे आइसोलेशन देता है। तो लाइफ में जब जब ये लोग प्लैनेट आएंगे तब तक आपको आइसोलेशन, लाइफ में आइसोलेशन या अकेलापन फील कराएगा और आपको लाइफ में दिक्कत देगा। इतना सा ध्यान रखिएगा जी कि शनि केतु यहाँ पे सिर्फ दो ही, एक ही चीज़ समझाने की कोशिश कर रहे हैं देखिए, अगर आप शादी कर रहे हैं तो प्यार में करिएगा, किसी को जो उससे आप पसंद करते हो उससे करिएगा, कोई भी बैलेंसिंग एक्ट मत करिएगा, कोई सोच के मत करिएगा जी कि मुझे कोई पैसे की बेनिफिट मिल जाए या कोई मुझे औहदा मिल जाए या पावर मिल जाए या अथॉरिटी मिल जाए, उस चक्कर में अगर आप शादी करेंगे तो आपके लिए ज़िंदगी भर ये शनि और ये केतु आपको दिक्कत देने वाला है, अप्स एंड डाउन्स बहुत देगा और वो आपको कॉम्प्लिकेशन क्रिएट करेगा। सीधी सादी बात यहाँ पे ये बोलूँगा जी कि मोहब्बत अगर आपको किसी से है, अगर आपको किसी से प्यार है, आप किसी को पसंद करते हैं और सच में उससे पसंद करते हैं, उसके बारे में ही आप कर, आप, आप उसके, उसके अलावा ऐसी फीलिंग हो जी कि उस, वो ही आपकी लाइफ में बहुत इंपॉर्टेंट है और वो ही आपकी लाइफ में आपको एक तरीके से स्टेबिलिटी या फीलिंग देती है स्टेबिलिटी की, तभी आप किसी से शादी प्रोवाइड करिएगा, उसी लड़की से करिएगा। हो सकता है वो आपकी लाइफ पार्टनर जो हो वो आपकी कास्ट की ना हो, आपके धर्म की ना हो या आपके, आपके रिलीजन की ना हो या फॉरेन एंटिटी हो, कुछ भी हो सकता है। प्यार करिएगा तो सोच समझ के करिएगा और ये सोच के करिएगा जी कि आप, आप, आप किसी से शादी कर रहे हैं तो आप अपना हंड्रेड परसेंट देने की देकर दे रहे हैं, लेकिन एक्सपेक्टेशन ज़ीरो रखिएगा। तभी आप अपनी लाइफ में जो कि वो क्या कर रही हैं आपके लिए, वो जो कर रही हैं आपके लिए वो अपने हिसाब से कर रही हैं, ठीक है। आप अपने हिसाब से जो कर सकते हैं करिए, ये मत कर देखिएगा जी कि वो अगर कुछ कर रही हैं और आप उससे ज़्यादा कर रहे हैं तो आप सोचें, या आपको लग रहा है कि आप उससे ज़्यादा कर रहे हैं तो ऐसा मत सोचिएगा, क्योंकि हर कोई इंसान अपनी लाइफ में एक अपनी रिलेशनशिप बचाने के लिए अपने एफर्ट्स देता है, ठीक है। जब तक वो दे सकता है उसे देना चाहिए, ठीक है, और उस एफर्ट्स के लेके उसे कंपेयर नहीं करना चाहिए। जब इंसान अगर एफर्ट्स देते देते अगर आपको डिसअपॉइंटमेंट इतनी हो जाए कि आप आप, आप एफर्ट्स नहीं दे पा रहे हैं, तभी आपको कोई हार्ड हार्ड या सीरियस डिसीजंस लेना चाहिए। लेकिन एफर्ट्स देते वक्त कभी मत सोचिए, हालांकि जब आप शादी कर रहे हैं कि कभी मत सोचिए कि मैं जो कर रहा हूँ उसके बदले में वो मेरे लिए क्या कर रहा है या कर रही है, ठीक है। अगर ऐसा सोचेंगे तो फिर से हम लोग बैलेंसिंग एक्ट पे चले जाते हैं, और बैलेंसिंग करने के चक्कर में फिर वो शादी और वो जो लाइफ होती है वो क्या बोलते हैं, वो अच्छा फ्यूचर नहीं बना पाता है, वो कॉम्प्लिकेशन दे देता है। तो केतु यहाँ पे वही चीज़ करता है। तो इसलिए अगर अच्छी लाइफ पार्टनर बना, अच्छा लाइफ रहना रखना है, मैरिज लाइफ को अच्छा लाइफ पार्टनर बनाना है, तो प्लीज़ अपने आप को उस इस इस पर्पस पे फोकस करके चलिएगा जी कि हंड्रेड परसेंट अपनी तरफ से दीजिए, एक्सपेक्टेशन ज़ीरो रखिए, ठीक है। दूसरा पॉइंट हुआ, लव मैरिज करिएगा, कोई भी फाइनेंशियल डिसीजंस के बेसिस पे मत करिएगा या अथॉरिटी के बेसिस पे मत करिएगा। शादी आप अभी कर सकते हैं, अभी पच्चीस तक का समय बहुत अच्छा है, वीनस की महादशा चल रही है और मरकरी की अंतर्दशा चल रही है, तो पच्चीस तक आप शादी कर सकते हैं। उसमें भी अभी सितंबर तक का समय अच्छा है, लव मैरिज करना चाहे तो कर सकते हैं, कोई दिक्कत की बात नहीं होगी मेरे हिसाब से। हालांकि शनि के घर में वीनस बैठा है, मरकरी बैठा है, लेकिन पंचमेश होके दसवें घर पे बैठा है तो अच्छा रिजल्ट देगा, मुझे नहीं लगता कुछ खारा अच्छा ख़राब रिजल्ट देगा। हालांकि होके तो एक दो तीन चार पाँच षष्ठेश होके बैठा है, लेकिन अगर देखा जाए तो ग्यारहवें घर में बैठा और मित्र की राशि में बैठा है तो थोड़ी कॉम्प्लिकेशन ज़रूर हो सकती है, लेकिन अच्छा रिजल्ट प्रोवाइड करेगा। शादी आप कभी भी कर सकते हैं, इस समय में आपके लिए अच्छा रहेगा, कोई दिक्कत नहीं, नहीं है। लेकिन मंगल से महादशा और केतु की महादशा अंतर्दशाओं में आपको सावधान रहना पड़ेगा और शनि की भी अंतर्दशा में सावधान रहना पड़ेगा। शनि और केतु आपको आप ही की जो मेंटेलिटी है, अगर बैलेंसिंग या अथॉरिटी या पावर के लिए भागे और उस वजह से शादी कर रहे हो तो वहाँ पर आपको आपको सबक सिखाएगा वहाँ पे केतु और शनि, आपको लर्निंग प्रोसेस में डालेगा और फिर आप जब सीखेंगे तो पता चले आप आइसोलेशन पे ही चले जाए या समय निकल जाए। हालांकि आप काफ़ी यंग है, अभी टाइम है आपको सब कुछ करने में, अभी टाइम सब बहुत कुछ है सीखने में ज़िंदगी में, तो सीख सकते हैं आप लोग। दूसरा पॉइंट ऑफ व्यू ये रहेगा जी कि थोड़ा सा अपने हेल्थ को लेके सावधान रहिएगा। यहाँ पे केतु की अंतर्दशा और महादशा में कभी जो कि 2026 में लग 25 से 26 लगेगी, मैंने जैसे बोला था 25 से 26 में अंतर्दशा लगेगी आपकी केतु की। तो जो क्या टाइमिंग आप देख सकते हैं जुलाई 2025 के से शुरू होगी और सितंबर 2026 तक चलेगी। तो उस समय में आपको थोड़ा सा सावधान रहना पड़ेगा अपनी हेल्थ को लेकर, और अगर आप शादी कर लेते हैं तो उस टाइम पे अपनी वाइफ के रिलेशनशिप को लेके, अगर वो हो सकता है लॉन्ग डिस्टेंस पे चली जाए या हो सकता है कम्युनिकेशन में थोड़ा गैप आ जाए, तो उसको सुधारने की कोशिश करिएगा, सावधान रहिएगा। शादी यहाँ पे कॉम्प्लिकेटेड तभी होगी जब जब ये प्लैनेट्स आएंगे। हालांकि अभी जो प्लैनेट्स चल रहे हैं, जैसा इसके बाद मर्क वीनस के बाद सन आएगा और मून आएगा, उस टाइम पे ये कॉम्प्लिकेशन नहीं है, इसलिए मैं आपको एडवाइजरी अब नहीं कर रहा हूँ जी कि शादी मत करिए या कुछ। हालांकि केतु जब सप्तमेश में बैठता है तो हर कोई यही बोलता है शादी मत करिएगा, आपके लिए अच्छा नहीं रहेगा या दूसरी शादी होगी। लेकिन मैं आपसे ये बोल रहा हूँ कि 20 साल का रिलेशनशिप आपका रहेगा, अच्छा रहेगा, तो ये लॉन्ग टर्म हो जाता है, तो इस वजह से मैं नहीं बोलूँगा। अगर आज आपको कोई मिला है तो उसके लिए अच्छा रहेगा। आपने जो दूसरा आपका जो सवाल था जी कि मैं अल्फ़ाबेटिक वे से पूछना चाहता हूँ जी कि लेटर क्या रहेगा, उसका सवाल का जवाब मैं नहीं दूंगा। लेटर क्या रहेगा इसका सवाल मैं नहीं दूंगा, क्योंकि हो सकता है लाइफ में कोई भी आदमी आए जो अच्छा हो और जस्ट बिकॉज उसका नाम है और लेटर सेम ना हो और आप उसकी वजह से उससे रिलेशनशिप ना रखें, ये एक तरीके से मेरे हिसाब से एक्सेप्टेबल पॉइंट नहीं होता है। इंसान को परखना सीखिए, उसके लेटर को परखने से कुछ नहीं मिलता है, उसके नाम से पर, उसके नाम को परखने से कुछ नहीं मिलता। इंसान को परखिए, इंसान के साथ रहिए, जिसके साथ अच्छा लगता है उसके साथ जितना टाइम हो सके उतना टाइम इन्वेस्ट करिए और खुश रहिए। ठीक है Milan ji, thank you so much.